हेलो एवरीवन जेश्री रादे रादे जी स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पर आज हम अपनी वीडियो में देखेंगे सिंगल कलर से बनने वाली एक असान सी बुनाई जिसे आप लीडिज और जेंट्स या बेबी स्वेटर में असानी से अपलाई कर सकते हैं इस डिजाइन के लिए हमें सेवन के मल्टीपल में फंदे लेने होंगे सेवन के मल्टीपल में फंदे लेने के लिए आपको दो फंदे एक्स्ट्रा रख लेंगे मतलब 77 के multiple में फंदे लेने के बाद दो फंदे एक्स्ट्रा रख लेंगे और प्लस दो फंदे आप एज़स्टिच रख लेंगे मतलब टोटल चार फंदे आप एक्स्ट्रा रख लेंगे तो यह बुनाई कुछ इस तरह से बन करके त्यार होगी तो हम पहले स्लाइज टार करते हैं डिजाइन ना स्टार करते हैं तो देखें डिजाइन के पहले स्लाइज कैसे बननी होगी पहला फंद आजस्टिच उतार लेंगे दो फंदे उल्टे इन पाँच पाँच फंदों पर ही डिजाइन बनता हुआ चला जाएगा इन पाँच फंदों को हम क्या करेंगे पहले इन तीन फंदों को हम इस लाई में लेंगे और ऐसे ट्विस्ट कर लेंगे और वापिस से इसी स्लाई पर डाल लेंगे इसी स्लाई पर डाल लेने के बाद और बाकी के दो फंदों को भी हम बुल लेंगे ऐसे पाँच को एक साथ कर लेंगे पाँचों फंदों को एक साथ कर लेंगे ध्यान से देखिएगा जरा एक धागा आगे करेंगे तो हमारे फंदे यहां बढ़ते हुए चले जाएंगे तो यह देखिए इस तरह से आपकर पांच फंदे हमें फिर से मिल गए और यह इस तरह से यहां बन जाएगा फिर से दो फंदे उल्टे दागा पिछे करेंगे इन तीन फंदों को पहले हम ट्विस्ट कर लेंगे ऐसे फिर वापिस इसी स्लाई में ले लेंगे इस तरह से फिर इन तीन फंदों को बाकी के इन दो फंदों को हम इस तरह से एक साथ ले करके पाच बार बुन लेंगे एक धागा आगे करेंगे दो फिर बुना तीन फिर धागा आगे करेंगे चार और ये बुना पाच इस तरह से हमारे पाँछ फंदे फ्रिबादी बन करके मिल जाएंगी है यहापर फिर से दो फंदे उल्टें धागा पिछे करेंगे इन तीन फंदो को ट्विस्ट कर लेंगे ऐसे फिर वापस से सिसलाई में ले आएंगे और फिर इन तीन फंदों को और बाकी के दू फंदों को ऐसे हम बूल लेंगे एक, दो, तीन, चार, और यह आपका, पांच फिर दो फंदे उल्टे, एक फंदा इस्टिच हम सीधा रख लेंगे उल्टी स्लाई में क्या करेंगे, उल्टी स्लाई में जो फंदे हमने यहाँ उल्टे बुने थे उल्टी स्लाई में उसे हम यहाँ सीधा बुनेंगे और जो 5 फंदे हमने डिजाइन किया था उसे हम उल्टा उल्टा बुलेंगे पहला फंद आजस्टी चुतार लेंगे 2 फंदे सीधे 5 फंदे उल्टे 2 3 4 5 फंदे सीधे पांच पंदे उल्टे एक, दो, तीन, चार, पांच दो पंदे सीधे पांच पंदे उल्टे आजाते हैं डिजाइन की अब थर्ड रो पर थर्ड रो में हम क्या करेंगे पहला फंदा हम उतार लेंगे एक पांच पंदे उल्टे पांच पंदे सीधे फिर दो पंदे उल्टे पांच पंदे सीधे दो पंदे उल्टे इसी तरह से उल्टे स्लाई को जैसे जो फंदा जैसा दिख रहा है वैसे ही बुनते बुनते वैसा ही बुन लेंगे तो इस तरह से डिजाइन की फोर्थ रों भी हमने जो फंदा जैसा दिख रहा है वैसे ही बुनती हुई कंप्लीट कर ली आ जाते ह Pack वैसे ही बनेगी जैसे थरड रोव बनी थि और शिक्यों वैसे ही बनेगे जैसे के फोर्थ रो बनी थि मतलब एक फंदा एज़स्टिच उतार लेंगे दो उल्टे पाँच सीधे दो उल्टे पाँच सीधे दो उल्टे पाँच सीधे दो उल्टे पाँच सीधे और दो उल्टे फिर एक सीधा इस तरह से बुनते हुए हम अपनी 5th row को complete कर लेंगे और 6th row को जो फंदा जैसा दिखाई दे रहा है वैसे ही complete कर लेंगे उसके बाद मैं आपको design का ये look दिखाती हूँ कि इस तरह से हमारा design complete होगा और फिर नेया design डालने के लिए आपको वही 1st और 2nd row apply करनी होगी तो इस तरह से हमारे design की 5th और 6th row भी complete होती है तो ये design इस तरह से बन करके आएगा फिर से मैं आपको एक सरफ ये design बना करके दिखाती हूँ कि कैसा एक बार और बनाना होगा 6 लाईयों को ये design है 6 लाईयों में बन करके complete हो जाता है 2 फंदे सीधे 3 फंदों को हम पहले ट्विस्ट कर लेंगे इस तरह से अब वापिस इस इस लाई पर ले आएंगे पर इन तीन फंदों को बागी के 2 फंदों को आप 5 बार भूनेंगे 1 2 तरह से आपको पूरी परो करनी है जैसे मैंने आपको फर्स्ट रो दिखाई थी वैसे ही आप उंते हुए इस डिजाइन को आप किसी भी लेडी जैन्स और बच्चों के स्वेटरस में अपलाई कर सकते हैं मेरी पूरी वीडियो में बने हैने के लिए आपका भूग धन्यवाद तब तक के लिए जैसली रादे रादे